Good morning students, we are just continuing our previous chapter और आज अपन जो टॉपिक पढ़ रहे हैं वो है परचेज रिटर्न बुक से रिलेटेड। आपको पता है जैसा कि परचेज रिटर्न बुक बोलो या रिटर्न आउटवर्ड बुक बोलो, one and the same thing, ठीक है। तो क्या होता है परचेज रिटर्न बुक? तो purchase return books is a book in which we use to record the transactions, ठीक है, ऑफ ऑल दी एंट्रीज। अपन ऐसे ट्रांजेक्शन और ऐसी एंट्री पास करते हैं जिनके केस में अपन ने गुड्स को रिटर्न किया है, मतलब अपनी साइड से रिटर्न हुए। जस्ट अज्यूम यहाँ पे एक सेलर है, यहाँ पे कौन है, एक सेलर है, ठीक है। इससे अपन ने गुड्स को परचेज किया, अपन ने क्या कर लिया, परचेज कर लिया। अब अपन अपना नाम लिख लेते हैं, जस्ट अज्यूम ए बी लिमिटेड अपनी कंपनी है, फर्म है। अपन ने परचेस कर लिया उनसे, अब अपन को जमा नहीं उनका goods, due to any reason अपन ने क्या कर दिया, वापस उनको दे दिया। तो अब रिटर्न क्या हो गई, ये आउटवर्ड हो गई, बाहर की साइड चली गई ना, तो it's also known as purchase return. आपने पहले परचेस कर लिया फिर बाद में उसको रिटर्न कर दिया, तो उसको अपन बोलते हैं रिटर्न आउटवर्ड बुक। अब अपन देखते हैं कि रिटर्न आउटवर्ड बुक के अंदर क्या होता है। तो सिंपली रिटर्न आउटवर्ड बुक के अंदर अपन वो ट्रांजेक्शन लिखते हैं जो क्रेडिट से रिलेटेड होते हैं। Means whatever is your credit purchase, जो भी आपकी क्रेडिट परचेज करिए, मतलब आपने क्रेडिट में गुड्स को परचेज किया है, and if you are going to return it, अगर आप उन्हें रिटर्न करते हो, then you have to write that particular entry in your books of accounts, ठीक है। तो आप पर्टिकुलर उस टाइप की एंट्री को अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में लिखते हो। साइमल्टेनियसली बेटा अपन सेल्स रिटर्न भी पढ़ते हुए चलेंगे, ठीक है। In case of sales return क्या होगा, सेल्स रिटर्न में हमने सेल करी थी, अब कंडीशन हो जाएगी रिवर्स, मतलब हमने गुड्स को सेल किया। अब मैं यहाँ पे भी लिख लेती हूँ, देखिए एक होता है हमारे लिए परचेज रिटर्न, ठीक है। रिटर्न भी दो टाइप के होते हैं, या तो परचेज रिटर्न करोगे या तो फिर सेल्स रिटर्न होगा, ठीक है। परचेज रिटर्न के केस में क्या था कि यहाँ पे एक पर्सन था जिसका नाम था एक्स, क्या नाम था, एक्स, ठीक है। उससे हमने गुड्स लिए, हमने क्या कर लिए, गुड्स ले लिए, ठीक है। यहाँ पे मैं अपना अब देख लो, अब एक पर्सन बना देती हूँ, ठीक है। इस इंसान ने गुड्स ले लिए, अब इसने ले लिए और इसका इसको नहीं जमे तो इसने वापस क्या कर दिया, रिटर्न कर दिया। अब आप कॉमन सेंस लगाओ, जब उसने गुड्स लिए होंगे, अब थोड़ा सा एक्सट्रीम लेवल पे देखते हैं, ठीक है। जब आपने इस पर्सन से गुड्स लिए, आपने काय में लिए, क्रेडिट में, तो अब ये जो पर्सन है एक्स है, ये आपके लिए क्या बन गया, क्रेडिटर बन गया। आपने जर्नल एंट्री क्या करी होगी जब गुड्स लिए होंगे तो आपने एंट्री करी होगी purchase account debit to X account, yes और नो। ये एंट्री आपने कब करी होगी, जब आपने गुड्स को लिया होगा, ठीक है। ये चीज़ तो आप समझ गए होंगे, है ना। अब केस होता है उल्टा, जब हम सेल्स की बात करते हैं, अपन रिटर्न बाद में देखेंगे, पहले अपन सिंपल परचेज देखते हैं। अब हुआ उल्टा, मतलब कि यहाँ पे एक पर्सन खड़ा हुआ है, ठीक है, यहाँ पे एक पर्सन है, उसने क्या करा, उसने गुड्स दिए किसी और को, मतलब ए को दिए, जस्ट अज्यूम ए को दिए। अब ये क्या हो गई, सेल्स हो गई। अब अपन ने क्रेडिट में दिए, तो क्रेडिट में दिए तो अब अपने लिए ये ए नाम का इंसान क्या बन जाएगा, डेटर। तो जर्नल एंट्री हो जाएगी क्या, A's account debit to sales account, yes और नो, है ना, ये चीज़ समझ गए होंगे। अब आपको देखो यहाँ पे देखो, यहाँ पे अभी तक एक्स का अकाउंट क्या था, क्रेडिट था, यहाँ पे ए का अकाउंट क्या चल रहा है, डेबिट। अब अपन क्या कर रहे हैं, अब अपन रिवर्स कंडीशन ले रहे हैं, मतलब अब अपन यहाँ पे जो गुड्स अपने पास थे परचेज रिटर्न के केस में अपन वो गुड्स वापस दे रहे हैं। तो जल्दी बताओ अपन को एक्स का अकाउंट अभी तक क्रेडिट चल रहा था, अब उसको क्या करना पड़ेगा, डेबिट करना पड़ेगा। जितने रुपए के गुड्स अपन दे रहे हैं उतने रुपए से अपन उसके अकाउंट को क्या कर देंगे, कम, कि भैया आपका अकाउंट अब हमको नहीं चाहिए, तो हम क्या कर देंगे, एज अकाउंट डेबिट, ठीक है। हमारी एंट्री क्या हो जाएगी, ए का अकाउंट क्या हो जाएगा, डेबिट, और साइमल्टेनियसली क्या हो जाएगा हमारे लिए, परचेज रिटर्न हो जाएगा। मतलब परचेज में से वो गुड्स जो है वो हमने रिटर्न कर दिया और साइमल्टेनियसली इतने रुपए से कम कर दिया, हमारी रिटर्न हो गई, ये कंडीशन हो गई। तो जल्दी से सोचो अब यहाँ पे अकाउंट क्या हो रहा है, डेबिट। तो जैसे ही हमने ये अकाउंट डेबिट किया तो हम क्या करेंगे, इंटीमेट करेंगे, मतलब एक तरीके से हम एक इंटीमेशन देंगे या हम इन्फॉर्म करेंगे। किसको इन्फॉर्म करेंगे, एक्स को, कि हमने आपका अकाउंट डेबिट कर दिया है। क्या कर लिया हमने, आपका अकाउंट डेबिट। तो इस केस में हम क्या इशू का होता है, क्या आ, कौन सा नोट इशू होता है, तो डेबिट नोट होता है। क्या होता है, डेबिट नोट, ठीक है। सिंपल तरीके से बोले तो डेबिट नोट एक तरीके से आप आ, बोल सकते हैं अपन की इंटीमेशन होता है जिसके अकॉर्डिंग कोई पर्सन है, ठीक है, जो बायर है वो सामने वाली पार्टी को बोलता है कि अच्छा हमने आपका अकाउंट डेबिट कर लिया है। सेम केस में सेल्स रिटर्न के केस में क्या हो जाएगा, तो अब उल्टा हो जाएगा। सेल्स रिटर्न के केस में हमारे पास गुड्स आ गए, मतलब अब हमको इंटीमेशन मिलेगा, ठीक है। तो अब मतलब सॉरी मैंने गलत बोल दिया। अब सेल्स रिटर्न के केस में क्या होगा, तो भैया सेल्स रिटर्न के केस में हम हमारे पास गुड्स वापस आ जाएंगे। तो अब जैसे ही आ जाएंगे तो अभी तक ये पर्सन अपने पास क्या चल रहा था, डेबिट। अब हमारे पास क्या हो जाएगा, ये पर्सन क्रेडिट हो जाएगा। तो अब अपन यहाँ पे कौन सा नोट आ जाएगा हमारे पास, क्रेडिट नोट। तो ए, अब हमारे पास सेल्स हमेशा क्रेडिट होती है, तो सेल्स रिटर्न क्या हो जाएगी, डेबिट। तो जनरल एंट्री क्या हो जाएगी, sales return account debit to A's account. अब एक अकाउंट क्या हो गया, क्रेडिट। तो इस कंडीशन में कौन सा नोट हो जाएगा, क्रेडिट नोट। सिंपल वर्ड्स में ये ध्यान रखिएगा कि जब अकाउंट डेबिट होता है तो डेबिट नोट होता है, अकाउंट क्रेडिट होता है तो क्रेडिट नोट होता है। That's it, you have to keep this thing in your mind is clear, ठीक है। जस्ट because हम यहाँ पे फॉर्मेट बनाएंगे ना तो आपको समझ में आएगा। जैसे अब मैंने यहाँ पे बनाया है एक फॉर्मेट, अब देखिए जैसे ये है ना परचेज रिटर्न का फॉर्मेट, पहले ही मैं आपको बोल चुकी हूँ कि आप लोगों को ब्लैक पेन का यूज़ करना चाहते हो तो कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो अपन सबसे पहले हेडिंग डालेंगे, क्या करेंगे, हेडिंग डालेंगे परचेज रिटर्न। परचेज रिटर्न के केस में हेडिंग क्या बन जाएगी, डेट तो हमेशा लिखते हैं जिस डेट पे ट्रांजेक्शन हुआ। पर्टिकुलर में डिस्क्रिप्शन लिखेंगे कि दैट व्हाट्स योर ट्रांजेक्शन, मतलब पार्टी का नाम आ जाएगा, अमाउंट आ जाएगी, जो भी चीज़ें सब आ जाएगी। नेक्स्ट वुड बी और डेबिट नंबर, ठीक है। आपने जो भी डेबिट नोट नंबर इशू कर रखा है, डेबिट कब करोगे, जब पार्टी का अकाउंट डेबिट करोगे, तो ऑलरेडी क्या हो रहा होगा, क्रेडिट हो रहा होगा, ठीक है। तो अपन डेबिट कर दें। फिर हमारे पास आ जाएगा क्या, लेजर फोलियो नंबर, इसमें अपन लिखेंगे कि कौन सा लेजर फोलियो है, ठीक है। फिर एक मिनट, तो ध्यान बस एक मिनट अपन को बस ध्यान जो रखने वाली बात है बेटा वो यही है कि इस तरीके का फॉर्मेट होता है। दूसरी चीज़, जब अगर आप परचेज रिटर्न करते हो तो सेल्स रिटर्न ऑटोमेटिक आ जाता है, परचेज करते हो तो सेल्स अपने आप आ जाता है, बस ये दोनों एक दूसरे के होते रिवर्स है, बाकी ऑलमोस्ट कंडीशन सेम चलती है। अब सेल्स रिटर्न का देख लेते हैं, तो सेल्स रिटर्न को क्या बोल देंगे, तो ये आप सोचो सेल्स रिटर्न में गुड्स के वापस रिटर्न होके अपने पास आ जाएंगे, तो इसको क्या बोल देंगे हम, इसको बोलेंगे कि अपन रिटर्न इनवर्ड, है ना, क्योंकि अपने पास वापस से आ गए। तो इस केस में क्या होगा, अपन पार्टी का अकाउंट ऑलरेडी डेबिटेड था क्योंकि वो डेटर था अपने लिए, है ना, तो वो अब अपन क्रेडिट करेंगे। तो इस केस में हो जाएगा date, particular credit note number, ledger folio, detailed amount and net amount. That's it, this thing you have to keep in your mind. अब अपन करते हैं अपने क्वेश्चंस का सोल्यूशन, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं हमारी बुक में क्वेश्चन हमको कहाँ दे रखे हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन मैं आपको एक करा देती हूँ, आगे आप लोग ध्यान रखिए। हाँ, एक और चीज़ आपको बतानी है, मैं आपको डिस्काउंट के बारे में भी बता देती हूँ। If there is any trade discount, अगर इस कंडीशन में कोई ट्रेड डिस्काउंट होता है, अब आपको समझना ये पड़ेगा कि अच्छा मान लो कि अगर हम परचेज रिटर्न हम लेके चलते हैं, हमने परचेस करे थे गुड्स, हमने गुड्स परचेस करे थे फिफ्टी थाउजेंड के, कितने के करे थे, fifty thousand, but there was a trade discount. क्या था, ट्रेड डिस्काउंट था, ठीक है। ट्रेड डिस्काउंट मान लो टेन परसेंट का था, मतलब कि फिफ्टी थाउजेंड में से ट्रेड डिस्काउंट कितना हो गया, फाइव थाउजेंड। तो अल्टीमेटली अपने पास गुड्स कितने के बच गए, मतलब अल्टीमेटली अपना हमने जो परचेस किया था तो नेट अमाउंट अपना कितने का था, फोर्टी फाइव थाउजेंड। तो आप ये ध्यान रखिएगा कि जब भी हम ऐसा कुछ करते हैं ट्रेड डिस्काउंट भी कंसिडर करते हैं। इन दैट केस अगर आप गुड्स को रिटर्न कर रहे हो तो then also you have to consider that particular trade discount. मतलब अभी आप जब पार्टी का अकाउंट कम करोगे, ठीक है, मतलब आप उसको गुड्स रिटर्न करोगे तो आप उसका अकाउंट भी एडजस्ट कितने से करोगे, फोर्टी फाइव थाउजेंड से ही करोगे ना। तो keep this thing in your mind कि ट्रेड डिस्काउंट अगर होता है तो ट्रेड डिस्काउंट भी आपको एडजस्ट करना है, आपको देखना है कि ट्रेड डिस्काउंट के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन है या नहीं है। अगर ट्रेड डिस्काउंट है तो आपको उसको कंसिडर करना पड़ेगा, ठीक है। अब नेक्स्ट चीज़ जो आप ध्यान रखेंगे वो अपन क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं, फटाफट से फॉर्मेट बना देती हूँ मैं यहाँ। तो अपन देखते हैं हमारी बुक में क्वेश्चन जो दे रखा है वो ये कि हम्म, record the following transaction in your purchase return book. Okay, तो अपन को परचेज रिटर्न बुक में लिखना है। फर्स्ट बोल रहा है वो the on fifteen December return to the Shanti Prasad, ठीक है। अपन ने शा-, शांति प्रसाद को कुछ रिटर्न किया, मतलब कॉमन सेंस की बात है कि अपन ने क्रेडिट में परचेस किया होगा, तो हमेशा ध्यान रखना ये चीज़। नेक्स्ट कि हमने टू फैंस जो है जिनकी कॉस्ट प्राइस थी फाइव हंड्रेड ईच, मतलब टू फैंस रिटर्न करें, एक की वैल्यू फाइव हंड्रेड थी, मतलब अल्टीमेटली अपन कितने रुपये का गुड्स रिटर्न कर रहे हैं, वन थाउजेंड का। ट्रेड डिस्काउंट बीइंग टेन परसेंट, और उसके ऊपर ट्रेड डिस्काउंट कितने रुपए का है, टेन परसेंट का है, मतलब वन थाउजेंड के गुड्स अपन ने परचेस करें, वो अपन सारे के सारे रिटर्न कर रहे हैं, मतलब वन थाउजेंड अपन को ये नहीं पता है कि अपन ने परचेस कितना किया, बट अपन को ये पता है कि अपन रिटर्न कितना कर रहे हैं, सॉरी, है ना। तो टू, uh, फैंस अपन रिटर्न कर रहे हैं, फाइव हंड्रेड रुपये का एक है, मतलब अल्टीमेटली कितने रुपये का गुड्स रिटर्न कर रहे हैं अपन, वन थाउजेंड का। But there is a trade discount of ten percent, पर कितने का ट्रेड डिस्काउंट होता है, टेन परसेंट का।
तो वन थाउज़ेंड में से टेन टेन परसेंट माइनस कर देंगे तो अल्टीमेटली हमारा ट्रेड डिस्काउंट कितने का हो जाएगा? नाइन हंड्रेड का। नेक्स्ट जो वो बोल रहा है वो ये कि ऑन थर्टी दिसंबर, तीस दिसंबर को क्या हो रहा है? रिटर्न टू श्याम सुंदर, अपन ने श्याम सुंदर को रिटर्न की। Three dozen holder costing rupees ten per dozen, मतलब तीन डजन के अपन ने कुछ होल्डर्स थे वो अपन ने रिटर्न किए, और एक होल्डर कितने रुपए का है? टेन रुपीज़ का, मतलब अल्टीमेटली अपन कितने रुपए के गुड्स रिटर्न करें? थर्टी रुपीज़ के गुड्स। कितने के गुड्स रिटर्न कर रहे हैं? थर्टी रुपीज़ के गुड्स कर रहे हैं, ठीक है। ये चीज़ अपन ध्यान रखेंगे। प्लस इसमें ट्रेड डिस्काउंट नहीं है बट ऊपर ट्रेड डिस्काउंट है, तो अपन कंसिडर करते हैं ये सारी चीज़। सो, देखिए सबसे पहली चीज़ अपन जो यहाँ पे लिखने वाले हैं वो ये कि अपन डेट लिखेंगे। तो हमारे पास डेट क्या है, तो क्वेश्चन ने हमको डेट जो है वो फॉर्मेट बना लेंगे। सबसे पहले date, particular debit note, ledger folio, detailed amount और नेट अमाउंट। अब क्वेश्चन अपन को ये बोल रहा है कि ऑन फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर, तो अपन लिख देते हैं फिफ्टींथ दिसंबर को क्या हो रहा है, गुड्स अपन ने रिटर्न करे हैं, किसको करे हैं? शांति प्रसाद। तो अब लिख देते हैं अपन रिटर्न टू शांति प्रसाद, या फिर डायरेक्ट लिख दो शांति प्रसाद, कोई दिक्कत नहीं। और ऊपर हेडिंग डालना मैंने डाली नहीं है, परचेज रिटर्न बुक, ठीक है, ऑफ जो भी लिमिटेड है, परचेज रिटर्न बुक ऑफ जो भी है। अब डेबिट नोट नंबर अगर दे रखा होगा तो लिख देंगे, नहीं दे रखा तो कोई दिक्कत नहीं है। लेजर फोलियो अपन लिखेंगे नहीं, अब अपन को पता पड़ गया। टू फैंस है हमारे पास और फाइव हंड्रेड रुपये का एक फ़ैन है अपने पास, तो अल्टीमेटली अपन ने कितने रुपये का गुड्स परचेज किया, तो वन थाउजेंड का, तो डिटेल्ड अमाउंट में लिख देते हैं वन थाउजेंड, ठीक है। But there was a trade discount, तो अपन क्या कर देते हैं, लेस कर देते हैं ट्रेड डिस्काउंट। ट्रेड डिस्काउंट जो है वो क्या है, टेन परसेंट है, क्या है, टेन परसेंट, वो होगा हंड्रेड रुपीज़। पता ही हो आपको कैसे आया, तो कैसे आया, तो वन थाउजेंड जो था इसका ten percent hundred rupees, ultimately value आ जाती है हमारे पास नाइन हंड्रेड, ठीक है। अब सेकंड देखते हैं थर्टीएथ दिसंबर को, तीस दिसंबर को, तो क्या होता है, तीस दिसंबर को अपन ने क्या करा है, रिटर्न टू श्याम सुंदर, किसको रिटर्न कर दिया, श्याम सुंदर को, तो लिख देते हैं अपन श्याम सुंदर, है ना, श्याम सुंदर को अपन ने रिटर्न कर दिया। क्या कर दिया, three dozen holder costing rupees ten पर, तो लिख देते हैं three dozen holders at the rate of rupees ten, at the rate of rupees ten each, मतलब टेन रुपये का एक है, मतलब कि ten into thirty would give you thirty, sorry ten into three would give you thirty. अब इसमें ट्रेड डिस्काउंट है क्या कुछ, अब इसमें कुछ भी ट्रेड डिस्काउंट नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, तो अपन डायरेक्ट नेट अमाउंट देख लेते हैं, थर्टी हो जाए। अब टोटल कर लेते हैं अपन, तो अपन को मालूम पड़ता है कि हमने नाइन थर्टी के गुड्स को क्या कर रखा है, रिटर्न, तो टोटल हमारे पास कितनी हो जाएगी परचेज रिटर्न की, nine hundred thirty, that's it, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। अब आगे जो क्वेश्चन है उसके अंदर से मैं आपको बता देती हूँ कैसे करना है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन अपन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर इलेवन बोल रहा है record the following transaction in Vinod purchase return book. Vinod की परचेज रिटर्न बुक में लिखना है। सिक्स्थ जून को हमने क्या कर दिया है, रिटर्न कर दिया। हमने क्या करा है, return goods to Ram brothers. Directly amount दे रखा है तो अपन लिख देंगे, इसमें ट्रेड डिस्काउंट है ही नहीं, इसलिए मैंने सिंपल क्वेश्चन आपके होमवर्क के लिए रखा है। रिटर्न टू रमेश ब्रदर, तो पहले हेडिंग डाल देंगे रमेश ब्रदर, इंटरनली लिख देंगे five hundred rupees, that's it. फिर एट्थ ऑफ जून को हमने रिटर्न करे सोहन ब्रदर्स को, तो लिख देंगे क्या, सोहन ब्रदर्स और रुपये लिख देंगे फोर फिफ्टी। Then हमने रिटर्न करे प्रेम को, प्रेम एंड सन्स को, तो लिख देंगे Prem and sons seven hundred rupees, that's it, total आ जाएगा हमारा अमाउंट। नेक्स्ट अपन देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर थर्टीन अपन को रहा है return by Dayal brothers silk cotton worth rupees three thousand six hundred. Simple सी बात है, हमने गुड्स को सेल किया होगा तो हमारे पास रिटर्न हो गया, मतलब वापस आ गया, तो कितने रुपए का गुड्स आया, थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, तो हमारे लिए सेल्स रिटर्न हो गई, लिख देंगे। Next return by Sunil, Sunil से गुड्स रिटर्न हुए, goods worth rupees one thousand five hundred, ठीक है। Reason not according to sample, whatever would be your reason, the thing which you have to keep in your mind while making any type of entry related to your purchase return और sales return is that that you have to consider their amount only. मतलब आपको सिर्फ अमाउंट को कंसिडर करना है, रीज़न कुछ ना कुछ होगा तभी पर्सन ने रिटर्न किए हैं, बट आपको अकाउंटिंग एस्पेक्ट से सिर्फ ये पता होना चाहिए कि हाँ हमको अमाउंट कितना एंटर करना है। Next would be credit of excess amount of Sushil wrongly entered in the invoice rupees one fifty. मतलब ये क्या हो गया, हमारी साइड से क्या हो गई, गलती हो गई कि हमने एक्सेस में अमाउंट उसका क्या कर दिया है, क्रेडिट कर दिया है, ठीक है। तो एडजस्ट करना पड़ेगा तो वन फिफ्टी सा, सामने क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा, ठीक है। अपन लिख देंगे एक्सेस क्रेडिट एडजस्टेड, ठीक है। अब अपन करते हैं।